अध्याय तीन देख रहे हैं, पृथ्वी की गतियाँ। पृथ्वी, अर्थ, ये दो तरीके से घूमती है। पहले ये अपनी एक्सिस पे, एक्सिस के बाद थोड़ा टेढ़ा बनाऊँगा, इसके बारे में बताऊँगा अभी आपको। अपनी एक्सिस यानी अपनी जो धुरी है इस पे ये घूमती है, इसी से दिन रात बनते हैं। और फिर ये घूम तो रही है, 24 घंटे लगते हैं, एक दिन लगता है। इसके अलावा ये सन के अराउंड भी परिक्रमा लगा रही है, यानी रेवोल्यूशन और रोटेशन दोनों हो रहा है। तो पृथ्वी की गति या मूवमेंट कहें, इसके दो प्रकार है। एक को कहते हैं घूर्णन, एक को कहते हैं हम परिक्रमण। घूर्णन और परिक्रमण। तो अपने अक्ष पे, अपनी एक्सिस पे जब पृथ्वी घूमती है तो इसको हम कहते हैं घूर्णन। और जब ये सूरज के चक्कर लगाती है चारों ओर और एक स्थिर कक्ष, यानी कि इसकी एक बकायदा एक प्रॉपर ऑर्बिट है, जो ऑर्बिट है इलिप्टिकल ऑर्बिट होती है, सर्कुलर नहीं होती, इलिप्स जैसी होती है, अंडाकार होती है, इसको वो हम कहते हैं परिक्रमण, परिक्रमण कहते हैं। ये हो गया घूर्णन और ये हो गया परिक्रमण। तो जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया था कि पृथ्वी का जो अक्ष है, यानी पृथ्वी की एक्सिस जो है, ये जो लाइन आप देख रहे हैं, ये वाली, ये लाइन या ये लाइन, ये एक काल्पनिक रेखा है, ये हमने खुद ही बनाई, मतलब खुद ही सोची है। और यहां पर अपने कक्षीय सतह से, तो समझाने की कोशिश करता हूं मैं, देखें ये कक्षीय सतह से ये कुछ एंगल बनाती है, साढ़े सड़सठ का कोण बनाती है। दो एंगल मैं बताऊंगा आपको, इसमें दो एंगल निकल के आएंगे। और जो समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे कक्षीय समतल कहते हैं। इसका मतलब ये बात मैं कर रहा हूं, ये है ऑर्बिटल प्लेन, कक्षीय समतल ऑर्बिटल प्लेन। ये आप एक लाइन है जो आप हमेशा सोचेंगे एक नॉर्मल आदमी की तरह कि भाई एक ये गोला है, यहां पर एक लाइन ऐसा होनी चाहिए जैसे हम सोचते हैं, लेकिन ऐसा है नहीं। हमारी जो कक्षा है पृथ्वी की वो थोड़ी टेढ़ी है, यानी कि पृथ्वी झुकी हुई है। और ये इस एक्चुअल इमेजिनरी एक्सिस से, या कहें हमारा जो कक्ष है जो हम इमेजिन करते हैं जो होनी चाहिए, उससे ये जो झुकी हुई है वो साढ़े तेईस डिग्री है। तो अगर मैं इसको कहूँ ये ऑर्बिटल प्लेन, कहने का मतलब अगर ये हमारा प्लेन है।
समतल, और इस प्लेन से जिसको हम कक्षीय समतल कह रहे हैं, यहां से इसका, इस ये जो झुकी हुई है इसका एंगल है ये साढ़े सड़सठ डिग्री है, सिक्सटी सिक्स एंड हाफ। अच्छा, यहां से पूरा एंगल कितना होगा, 90 डिग्री, तो 90 से माइनस कर दीजिए, ये बन जाएगा 23 एंड हाफ। तो अगर आपसे कोई पूछा जाए कि ऑर्बिटल प्लेन से कक्षीय समतल से एक्सिस की, यानी कक्षीय समतल से इसकी जो एंगल है वो कितनी है, तो आप बताएंगे ये जो एंगल है ये साढ़े सड़सठ है, सिक्सटी सिक्स एंड हाफ। लेकिन अगर आपसे कोई पूछा जाए कि हमारी जो प्लेन है, जो एक्सिस है, उससे एक्चुअल इमेजिनरी एक्सिस से एक्चुअल एक्सिस का क्या एंगल है, मतलब ये कहा जाए कि पृथ्वी कितनी झुकी हुई है, तो आप बताएंगे साढ़े तेईस डिग्री। तो दो एंगल हो गए इसमें, राइट। ये है कुल मिला के 90, ये है प्लेन, ये है साढ़े सड़सठ, सिक्सटी सिक्स एंड हाफ, और ये है साढ़े तेईस। तो ये पृथ्वी के कक्षीय समतल पर लंब है, यानी परपेंडिकुलर है इस पे, और इस परपेंडिकुलर का इसलिए मैं 90 डिग्री कह रहा हूं। अच्छा, ये कक्षीय समतल हो गया। अब पृथ्वी सूर्य से प्रकाश लेती है, पृथ्वी का आकार कैसे गोले की तरह है, इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आधे भाग पर सूर्य की रोशनी प्राप्त करती है। अब इसको समझाना, समझाया जाए, यहां पर क्या है कि सन की रेखाएं, ये सूर्य की रेखाएं यहां पड़ रही है ऐसे, ठीक, थोड़ी झुकी भी हुई है। तो जिस जगह पे अब ये घूम भी रही है, तो ये घूम रही है तो एक समय ऐसा आएगा जब ये एक पार्ट में आपको सन की रेज या कहें सूरज की ऊष्मा मिल रही होगी, लाइट मिल रही होगी, तो यहां होगा दिन। इसी समय जो पीछे का इलाका है वहां पर होगा आपका रात। अब ये विभाजन कैसे होगा, आप ये कहेंगे कि यहां ऐसी भी लाइन हो सकती है, यहां पर दिन हो, यहां रात हो, या ऐसी भी लाइन हो सकती है। ये लाइन कहां से आती है, कि ये लाइन कहां से निकल के आई, ये झुकी भी तो हुई है। तो ये जो लाइन है जो डिसाइड करती है, जिससे जो हम एक तरीके से इमेजिनरी बना सकते हैं कि यहां इसके आगे दिन होगा और इसके पीछे रात होगी। तो ये जो लाइन है, ये जो लाइन आपको पता है थ्री डी है, तो ये लाइन तो होगी नहीं, ये ऐसे गोलाकार होगा। इसी गोलाकार को, यानी कि मैं इस तरीके से गोलाकार बनाऊं, यहां दिन होगा यहां रात होगा, तो ये दिन, इस गोलाकार को, इस वृत्त को हम कहते हैं प्रदीप्ति वृत्त। ध्यान रहेगा, इस प्रदीप्ति वृत्त के इधर दाएं हाथ पे यहां पर अगर सन इधर है तो यहां दिन होगा, उसी समय यहां पर रात होगी। तो पृथ्वी अपने अक्ष पर, अपनी एक्सिस पर जो कि झुकी हुई है, उसको अक्ष, अक्ष पर पूरा घूमने के लिए, मतलब अगर मान, मान लीजिए इस पोजीशन पे आप और आप घूम गए और वापस इस पोजीशन पे आ गए, तो आपको लगेंगे 24 घंटे। कितने लगेंगे? 24 घंटे। इसी को हम पूरा एक दिन कहते हैं। तो इसलिए दिन में, दिन, दिन में एक पूरा जो 24 घंटे का दिन होता है, उसमें दिन भी होती है, रात भी होती है, यानी 24 आवर्स में दिन होता है जब सूरज पड़ रहा होता है 12 घंटे के लिए, और 12 घंटे के लिए जब रात हो रही होती है। 12 घंटा और 12 घंटा मैं एग्जैक्टली नहीं कहूंगा, क्योंकि एक समय आता है जहां पर शाम होती है या डॉन होता है, सुबह का समय जो होता है, जिसमें अंधेरा और उजाला दोनों होता है।
इसी को हम पृथ्वी की दैनिक गति कहते हैं। इसको मैं इस तरीके से समझाऊं कि यहां पर आपका सूरज है, पृथ्वी अपने इस परिक्रमण में लगी है, सूरज की परिक्रमा कर रही है। यहां आप देख रहे हैं कि मून भी है, चंद्रमा, वो पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा है। इस, इस समय ये सारे के सारे जितने भी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट है, खगोलीय पिंड हैं, ये अपनी एक्सिस पे भी घूम रहे हैं। तो अपनी एक्सिस पे जब घूमते हैं तो यहाँ पर जहां पर जब घूम रहे होंगे तो जहां लाइट पड़ रही है, आप देख रहे हैं हल्का से लाइट पड़ रही है ना, जहां लाइट पड़ रही है वहां दिन है, और जहां पर पीछे का इलाका जहां पर लाइट नहीं पड़ पा रही है वहां रात है। अब आपका एक सवाल होना चाहिए कि पृथ्वी अगर ना घूमे तब क्या होगा? यहां पर सन है, अभी आपने एक डायग्राम में तो देख लिया, फिर से बताता हूं आपको। अगर मान लीजिए कि ये घूम नहीं रही है मान लीजिए, तो हमेशा इस, इस जगह को लाइट मिलती रहेगी, इस पोजीशन को लाइट मिलती रहेगी, पीछे हमेशा अंधेरा रहेगा, यहाँ लाइट मिलती रहेगी, अंधेरा रहेगा। अब ध्यान रहिए कि अगर हमारे पास सन नहीं है, सूरज नहीं है, तो फोटोसिंथेसिस नहीं होती, खाना नहीं बना सकता पक्षी, पेड़, पेड़ अपना खाना नहीं बना सकता। तो इसका मतलब ये है कि अगर केवल और केवल अगर आप एक ही जगह पे हमको सनलाइट मिलती रही, यहाँ डे रहा, यहाँ पर नाइट रही, हमेशा नाइट रही, तो जीवन पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो अगर ये घूमती है तभी एक जगह दिन होता है, एक जगह रात होती है। इसी व्यवस्था से हमारी जिंदगी, हमारी लाइफ चल पाती है। अब एक और चीज बताता हूं, हम क्या कहते हैं, एक साल, एक साल कहते हैं ना, इसमें कितने दिन होते हैं आपको पता हो, आपने जवाब दे दिया होगा, 365 दिन है ना, बिल्कुल ठीक, वेरी गुड। लेकिन बात यह है कि ये 365 दिन नहीं होते। जब पृथ्वी मान ले, मान लीजिए यहां से ये घूमती हुई है, परिक्रमा लगाती, इस पोजीशन से ये दोबारा इस पोजीशन पे अगर आएगी तो कितना दिन लगता है, 365 दिन। मतलब पूरी, पूरी एक परिक्रमा लगाने के लिए लगते हैं 365 दिन, यानी कि एक साल। लेकिन ये 365 दिन नहीं होते, ये थोड़ा सा ज्यादा होते हैं, 365 दिन और एक चौथाई दिन, एक चौथाई यानी 24 दिन, 24 घंटा हो गया, एक चौथाई कर दीजिए इसको तो ये हो जाएगा सिक्स फोर ट्वेंटी फोर, तो 365 दिन और 6 घंटे, 6 आवर्स। तो हम तो हमेशा 365 मानते हैं, तो ये 6 घंटे कैसे, क्या करेंगे हम इसका? तो होता यह है कि एक बार एक पहला साल हो गया 365 दिन 6 घंटे, फिर 365 दिन दूसरा साल हो गया 6 घंटे, फिर तीसरा साल हो गया 365 दिन 6 घंटे, चौथा साल हो गया 365 दिन 6 घंटे। तो इससे क्या हुआ, अब देखिए 6 6 6 6, चार बार 6 हो गए तो 24 घंटे मिल गए। तो 24 घंटे को फिर ये जो पांच, ये जो पांचवा साल आएगा, या क्या, क्या, कहें ये चौथा साल जो आएगा, पांचवा नहीं चौथा साल जो आएगा, इसमें इसको जोड़ दिया जाएगा, यानी कि ये 6 को बना दिया जाएगा 24 घंटे। अब ये 24 घंटे किस जगह जोड़ जाएंगे, एक दिन तो होना चाहिए कहीं।
तो फरवरी का जो दिन हो, फरवरी का महीना होता है, हमने देखा होगा हमेशा 28 दिन का होता है। फरवरी का महीना 28 दिन का होता है। तो हर एक चौथे साल में 28 दिन में हम एक दिन जोड़ देते हैं, छः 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 घंटा जब 24 घंटा बन जाता है तो हर चार साल में 28 दिन का एक दिन और जोड़ देते हैं। तो हर एक चार साल बाद, हर चार साल बाद फरवरी का महीना 29 दिन का हो जाता है। और ऐसा साल ऐसा साल जिसमें 29 दिन होते हैं फरवरी में, इसी को हम कहते हैं लीप ईयर। क्या कहते हैं? लीप ईयर। 2020 में लीप ईयर था, 2024 में अब आएगा, हर चार साल में आएगा, चार चार जोड़ते रहिए, आपको ये चीज क्लियर हो गई। ओके, अब जब पृथ्वी परिक्रमा लगा रही है, जब परिक्रमा लगाती है तो इसकी सीजन्स जो होते हैं, हमारे जो सीजन होते हैं, हमारे जो ऋतु ऋतु होती हैं, वो इसी परिक्रमा के कारण आती है, परिक्रमण के कारण आती है। ये जो घूर्णन हो रहा है, रोटेशन हो रहा है अपनी एक्सिस पे, इसके कारण दिन रात बन रहे हैं। लेकिन जब ये यहां से यहां तक इस तरीके से परिक्रमा कर रही है सूरज की, तब अलग-अलग ऋतु बनती है, अलग-अलग ऋतु बनती है। एक वर्ष में गर्मी, सर्दी, बसंत और शरद इस भाग में बांटा जाता है, चार भाग में बांटा बांटा जाता है, गर्मी, सर्दी, वसंत और शरद। ओके, और ऋतुओं में परिवर्तन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है, क्योंकि हर बार ये घूम रही होती है। मैं इसको जरा यहां से समझाने की कोशिश करूंगा, बहुत ध्यान से देखिएगा। ओके, अब देखिए ये सूर्य है, ये पृथ्वी है, ये घूम रही है, हर बार ये घूमती है, अपने एक्सिस पे टेढ़ी है, दिन रात होते हैं और अपने एक्सिस पे घूमती रहती है, 365 दिन लगाती है। लेकिन यहां देखिएगा, अब ये इसको बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये झुकी हुई है, तो ये झुकी हुई है, यहां से शुरू करते हैं। यहां पर क्या है, सन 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 की रेखाएं पड़ रही हैं। ये उत्तरी गोलार्ध में यहां पर होता है ग्रीष्म ऋतु, क्योंकि लंबवत यानी कि बिल्कुल स्ट्रेट लाइनें पड़ रही हैं। तो ये क्योंकि झुकी हुई है और ऊपर वाली झुकी हुई है, तो ऊपर वाला जो नदर्न हेमिस्फीयर है, उत्तरी गोलार्ध है, ये ज्यादा लाइट पा जाता है। तो यहां पर आपको ग्रीष्म ऋतु मिलेगी। इसको उत्तर अयनांत कहते हैं। 21 जून, 21 जून को का दिन दक्षिणी गोलार्ध में यहां पर शीत ऋतु होती है। इसके बारे में अभी चर्चा करूंगा आपसे। डे याद रखिएगा। यहां पर क्या होता है, यहां पर पहले हम शीत ऋतु पे आ जाते हैं। यहां शीत ऋतु, उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु क्यों होती है, क्योंकि ये अब झुकी हुई है, तो यहां सारा जो मैक्सिमम जो उत्तरी गोलार्ध है वो इस तरफ चला गया, पीछे की तरफ चला गया। तो यहां क्या है कि इस जगह पे, इस इलाके में आपको उतनी गर्मी नहीं मिल पा रही है। यहां बहुत ज्यादा गर्मी मिल रही है उत्तरी गोलार्ध में, यहां बहुत गर्मी मिल पा रही है, बहुत कम गर्मी मिल पा रही है, इसीलिए यहां पर शीत ऋतु हो जाती है, ठंड का समय हो जाता है। और दक्षिण गोलार्ध में क्या होगा, अच्छा यहां ठंडा होगा तो दक्षिणी गोलार्ध में गर्मी हो जाएगी। यहां पर अगर आपका ऊपर गर्म है तो नीचे ठंडा हो जाएगा। ध्यान रखिएगा ये एक्सिस पे झुकी हुई है, इसके कारण से ज्यादा असर पड़ रहा है और घूम भी रही है, और सूरज की किरणें किस तरीके से पड़ रही है, ये हो गया। अब आइए शरद और वसंत। होता यह है कि ये थोड़ा सा फिगर को मैं चेंज कर कर करना चाहूं तो हम इलिप्टिकल ऑर्बिट में हैं, सूरज और सूरज और पृथ्वी ये इस तरीके से नहीं है, है जिस तरीके से आपको दिख रहा है, ये यहां होती है इस पॉइंट पे, क्योंकि एक फोकल पॉइंट पे है। जब भी हम इलिप्ट की, इलिप्सिस, इलिप्स की बात करते हैं, अंडाकार कहीं शेप की बात करते हैं, तो ये सूरज बीच में नहीं होगा, सेंटर में नहीं होगा, ये सर्कल में होता है। तो ये एक फोकल पे होगा, फोकस पे होगा, यहां होता है। तो इस तरीके से जब ज्यादा गर्मी मिलती है, या यहां मानिए कि ज्यादा गर्मी मिल रही है तो गर्म हो जाएगा, यहां मिल रही है तो कम मिल रही है तो ठंडा हो जाएगा। लेकिन यहां पर जब इलिप्स पे है तो इस जगह पे वसंत ऋतु होती है, उत्तर ध्रुव दक्षिण ध्रुव। यहाँ पर जब वसंत ऋतु होती है तो यहाँ पर शीत ऋतु होती है, इक्कीस मार्च को विषुव कहते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर आप थोड़ा बैक, बैक समझिएगा ना, ये सामने दिख रहा है, इसके पीछे का इलाका समझिए। यहाँ पर ऊपर शरद ऋतु होती है, नीचे आपका वसंत ऋतु होती है। इसका भी डिस्कशन करेंगे, डेट याद रखिएगा। इसको हम कहते हैं उत्तर अयनांत, इसको दक्षिण अयनांत, ये तो खैर याद हो गया आपको। यहाँ पर आएंगे हम विषुव और विषुव, लेकिन यहाँ पर इक्कीस मार्च को, यहाँ तेईस सितंबर को। अब आप देखिए ये जब हम घूम रहे हैं तो यहाँ पर आता है विंटर, ठंड, यहाँ आता है समर। ये मैं बात कर रहा हूँ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की उत्तर गोलार्ध में। तो जब भी आप उत्तर गोलार्ध में विंटर कहेंगे तो अपने आप आप समझ लीजिएगा कि दक्षिणी गोलार्ध में आपका समर चल रहा होगा, यानी गर्मी चल रही होगी। इसी तरीके से यहाँ पर स्प्रिंग है या ऑटम है, यहाँ पर स्प्रिंग है या ऑटम है। और जब ऑटम होगा उत्तरी गोलार्ध में तो स्प्रिंग चल रहा होगा दक्षिणी गोलार्ध में। अब एक एक करके जो मैंने आपको डेट्स बताई उसको समझने की कोशिश करते हैं। आपने अभी देखा कि 21 जून इसमें उत्तरी गोलार्ध में सूर्य, क्योंकि हम लोग थोड़ा झुके हुए हैं सूर्य की तरफ, अब सूर्य की किरणें बिल्कुल सीधी यहां पड़ रही हैं या बिल्कुल सीधी पड़ रही हैं। इसके कारण क्या होता है, इन क्षेत्रों में ज्यादा हमको ऊष्मा यानी एनर्जी प्राप्त हो रही है, हीट प्राप्त हो रही है। अब ध्रुवों के पास वाले जो क्षेत्र हैं उसमें थोड़ा सा कम हमें ऊष्मा मिलती है, क्योंकि सूर्य की किरणें लंबवत सीधी नहीं, मतलब टेढ़ी पड़ती हैं, टेढ़ी पड़ती हैं। अब इसमें क्या है कि क्योंकि सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं तो उत्तर ध्रुव सूर्य की तरफ झुका हुआ है, यहाँ पर उत्तरी ध्रुव यहाँ झुक गया है, झुका हुआ, यहाँ पर झुका हुआ है क्योंकि हम लोग एक्सिस में झुके हुए हैं। तो लगभग छह महीने तक लगातार यहाँ पर दिन रहता है, दिन रहता है। और क्योंकि उत्तर गोलार्ध का बहुत बहुत बड़ा भाग है, वो सूर्य की रोशनी प्राप्त करता रहता है, इसीलिए जो विषुवत वृत्त है उसके उत्तरी भाग में, ऊपर के भाग में गर्मी का मौसम रहता है। इक्कीस जून की जब मैं बात कर रहा था, इक्कीस जून को इन क्षेत्र में, ये जो क्षेत्र है इनमें सबसे लंबा दिन होता है, सबसे छोटी रात होती है। इसी को हम उत्तर अयनांत कह रहे हैं, उत्तर अयनांत, जून सोल्स्टाइस, जून सोल्स्टाइस, ध्यान रहेगा। अब आइए आप ये बाईस, इक्कीस बाईस दिसंबर यानी बाईस दिसंबर पे यहां पर देखिएगा। ये जो बाईस दिसंबर की मैं बात कर रहा हूं, यहां पर भी थोड़ा ध्यान रखिएगा ना, इस जगह पर भी ध्यान रखिएगा।
जो 22 दिसंबर की बात कर रहा हूं उसको दक्षिणी ध्रुव, ये जो दक्षिणी ध्रुव है उसके सूर्य की ओर झुके होने, अब यहां दक्षिणी ध्रुव आ गया सूर्य के करीब, इसके झुके होने के कारण क्या हो रहा है, जो मकर रेखा है, कर्क ये है मकर रेखा, मकर रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं, इसके कारण सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, इसीलिए दक्षिणी गोलार्ध में बहुत बड़े भाग में यहां प्रकाश हो जाता है, इस जगह पे प्रकाश हो रहा है, राइट, क्योंकि अब झुकाव के कारण ऐसा हो गया। इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में लंबे दिन और छोटी रात वाले ग्रीष्म ऋतु में होता है, लंबे दिन हो जाते हैं और छोटी रात होती है। और अगर आप यहां पर आ जाएं, उत्तरी गोलार्ध में आ जाएं, यहां बिल्कुल विपरीत स्थिति हो जाएगी। तो ये जो स्थिति बन रही है, ये जो अवस्था बन रही है, इसको हम कहते हैं दक्षिणी अयनांत। 22 दिसंबर, 22 दिसंबर यानी 21 दिसंबर, 21 जून, 22 दिसंबर। 21 दिसंबर को क्या, क्या हो रहा है यहां पर? सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात ऊपर वाले इलाके में यहां। और दक्षिण में क्या हो रहा है? 22 दिसंबर, यहां पर क्या हो रहा है कि लंबा दिन छोटी रात, लेकिन ग्रीष्म ऋतु में हो रहा है यहां पे। 21 मार्च की बात करता हूं मैं अभी, 21 मार्च यहां पर ध्यान रखिएगा, और 23 सितंबर की बात कर रहा हूं। 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त, ये जो विषुवत वृत्त है मतलब हमारा जो इक्वेटर है उस पर सीधी पड़ रही है, तो इस समय कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता है, ना ये ना ये ना ये ना ये, राइट। इसलिए पूरी पृथ्वी पर रात और का दिन बराबर होता है। यहां क्योंकि ज्यादा हो गया तो यहां बड़ा हो गया, यहां क्योंकि यहां इलाका ज्यादा हो गया तो बड़ा हो गया, यहां पर ऐसा नहीं हो पा रहा है, दिन और रात दोनों बराबर होते हैं, इसीलिए इसको विषुव कहते हैं। यहां पर आ जाइए, 23 सितंबर की भी बात कर लेते हैं। अंग्रेजी के नाम अगर आपने आपको देखने हैं तो इक्विनॉक्स, इक्विनॉक्स कहते हैं इसको, इसको हम जू, इनको सॉल्स्टाइस कहते हैं, इसको सॉल्स्टाइस कहते हैं। नीचे की तरफ आ जाइए जरा, यहां पर 23 सितंबर की बात मैं करूंगा। 23 सितंबर में जो उत्तरी गोलार्ध है इसमें शरद ऋतु होती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में आपको वसंत ऋतु होती है, ऑटम और, और स्प्रिंग। अब 21 मार्च को जो स्थिति इसके विपरीत होती है, जैसे मैंने आपको बताया, जब दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है, उत्तर, दक्ष-, उत्तरी गोलार्ध में वसंत, वसंत ऋतु होती है, दक्षिणी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है। इस तरीके से घूर्णन और जो परिक्रमण है इसके कारण दिन और रात और ऋतुओं में परिवर्तन होता है। ठीक, इसको आप एक बार और देख लीजिए क्या हो रहा है इसमें, क्योंकि झुकाव के कारण जहां गर्मी ज्यादा पड़ रही है, झुकाव के कारण नीचे की तरफ ज्यादा, ज्यादा गर्मी पड़ रही है। यहां पर क्योंकि मैंने बताया कि पोजीशन इसकी अलग होती है, तो यहां पर बिल्कुल सेंटर पे, इक्वेटर पे, अ, लाइट पड़ रही है, तो ऊपर नीचे बराबर का दिन हो गया। ये जून सोल्स्टाइस हो गया, ये आपका इस जगह पे ये मार्च 21, अ, स्प्रिंग इक्विनॉक्स, यहाँ पर हो गया दिसंबर twenty, twenty two winter solstice, यहाँ पर हो गया आपका सितंबर 23 फॉल, फॉल इक्विनॉक्स। तो ये बात हुई इस चैप्टर की। शुक्रिया आपका, धन्यवाद।